दोस्तों, आज की हमारी ये वीडियो बहुत ही खास होने वाली है क्योंकि मैं इसमें आपको बताऊंगा कि मैं किस तरीके से किसी क्रिएटर के बारे में research करता हूँ, उसको कैसे उसकी websites को चेक करता हूँ, किस नज़रिए से चेक करता हूँ, कैसे उसकी साइकोलॉजी को समझने की कोशिश करता हूँ, वो जो websites क्रिएट करता है, web stories क्रिएट करता है, आर्टिकल्स लिखता है, research करता है, कहाँ से research करता है, कैसे उन सारे पॉइंट्स को, उन सारे डॉट्स को कनेक्ट करने की कोशिश करता हूँ, कैसे उसके साइकोलॉजी को समझता हूँ। तो इन सारी चीज़ों पे मैं बात करूंगा और एग्जाम्पल के तौर पर मैंने ये वेबसाइट ली है, आपको पता होगा कि ये वेबसाइट किसकी है। जी हाँ, Satbir Talks करके एक यूट्यूब चैनल है जिनके होस्ट की ये वेबसाइट है, U U S A express blogs dot com. ये वेबसाइट इन्होंने स्टार्ट की थी एक चैलेंज के रूप में, जहाँ से इन्होंने कहा था कि मैं इस वेबसाइट के थ्रू अर्निंग करके दिखाऊंगा, बट अभी तक इससे कुछ खास बना है या नहीं बना है ऐसी कोई ऑफिशियल इन्फॉर्मेशन उनके चैनल की तरफ से नहीं मिली है। बट हाँ, इस वेबसाइट के थ्रू हम एक्सप्लोर करेंगे कि वो काम कैसे करते हैं, है ना, उनके काम करने का तरीका कैसा है, वो कैसे आर्टिकल्स चुनते हैं, कैसे लिखते हैं, उनकी टीम कैसे काम करती है, उन सारी चीज़ों के बारे में समझने की कोशिश करेंगे। अगेन मैं एक चीज़ क्लियर कर दूं कि ये कोई एक्सपोज वीडियो नहीं है, ये कोई डिकोडिंग वाली वीडियो नहीं है, ये जस्ट एक मोडस ऑपरेंडी कह लो आप इसको, या फिर एक स्टेप ऑफ प्रोसीजर्स बोल लो कि जिससे मैं आपको ये बता रहा हूँ, आपको ये दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ कि आप कैसे किसी भी क्रिएटर के बारे में समझ सकते हो विद लिमिटेड रिसोर्सेज, है ना। मैं इसमें कोई ऐसे रिसोर्सेज यूज़ नहीं करूँगा जो बहुत ही एडवांस हैं, या फिर मैं कोई ऐसे कोई रिसोर्सेज या uh, कुछ टूल्स यूज़ नहीं करूँगा जो आपके पास अवेलेबल ना हो। कोई भी एक नया क्रिएटर जो भी नया ब्लॉगर बनना चाहता है वो इजीली मेरे सारे स्टेप्स को फॉलो करके किसी भी वेबसाइट के बारे में अच्छे से जान सकता है, समझ सकता है। जो वेबसाइट इंसान जो भी वो वेबसाइट रन कर रहा है, है ना, अगर आपको लगता है कि कोई वेबसाइट बहुत सक्सेसफुली काम कर रही है, या आपको लगता है कि यार ये मुझे तो इस वेबसाइट जैसा कुछ बनाना है या क्रिएट करना है, अगर आपको ऐसा लग रहा है तो आप मेरे स्टेप्स को फॉलो करके ईजिली ये पता लगा सकते हो कि ये वेबसाइट काम कैसे कर रही है, है ना। तो चलो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैं किसी भी वेबसाइट में क्या चेक करता हूँ, मैं चेक करता हूँ उसका होम पेज कैसा डिज़ाइन किया गया है, किस स्ट्रक्चर का डिज़ाइन किया गया है, किसी मल्टीनीश ब्लॉग के लिए सेटअप किया गया है, किसी न्यूज़ वेबसाइट के लिए सेटअप किया गया है, या फिर किसी माइक्रोनीश वेबसाइट के लिए सेटअप किया गया है। ये सारी चीज़ें चेक करने के बाद मैं सीधा जंप करता हूँ अबाउट अस सेक्शन पे और वहाँ पे चेक करता हूँ कि इस वेबसाइट का इंटेंशन क्या है। जो क्रिएटर है, जो वेबसाइट का ऑनर है, जिसने वेबसाइट बनाई है, उसका इंटेंशन क्या है, वो क्या बताना चाहता है, और उसके उस इंटेंशन को फिर मैं जो उस वेबसाइट में जो आर्टिकल्स होते हैं उनसे मैच करने की कोशिश करता हूँ कि क्या जो उसका इंटेंशन है वो फुलफ़िल हो रहा है, उसने जो अपनी वेबसाइट पे जो कंटेंट डाला हुआ है उससे क्या वो फुलफ़िल हो रहा है या नहीं हो रहा है। ये सारी चीज़ें चेक करने के बाद मैं कॉन्टैक्ट अस पेज पे जाता हूँ और वहाँ पे चेक करता हूँ कि जो सोशल लिंक्स वेबसाइट ने दिए हैं क्या वाकई में उन सभी पे उसने अपनी कोई भी सोशल प्रोफाइल बनाई हुई है या नहीं बनाई हुई है। अब जैसे U S express blog dot com का मैं चेक करूँ तो देखो फेसबुक पे भी पेज बना रखा है इन्होंने, इंस्टा पे बना रखा है, लिंक्डइन पे बना रखा है और एक्स पे बना रखा है, ठीक है। अबाउट अस पेज में भी इन्होंने अपना अच्छा खासा इंटेंशन जो भी है लिख रखा है और इन्होंने यहाँ पे लिखा है कि द कहाँ गया, from in insightful opinion pieces to practical tips we strive to be your one stop destination, ठीक है। तो जो ये इनके हाउ टू वाले ब्लॉग हैं, जितने भी how to delete, how to recover, how to save, ये सारे प्रैक्टिकल टिप्स भी देने की कोशिश कर रहे हैं और रिव्यूज़ वगैरह भी दे रहे हैं, ठीक है। तो जब मैं इनका कोई भी ब्लॉग ओपन करता हूँ तो वहाँ पर मुझे इनके हर ब्लॉग में एक वीडियो एम्बेड की हुई मिलती है, ठीक है। एक वीडियो एम्बेडेड जो मिलती है वो किसी फॉरेन के चैनल की होती है, ठीक है, किसी फॉरेन यूट्यूब चैनल की होती है। तो मेरा अंदाज़ा फिर यही यहाँ पे निकल के आता है कि ये जो जितने भी जो आर्टिकल्स लिखते हैं वो ये कीवर्ड research वगैरह नहीं करते इतना, ये बस इन्होंने कुछ फॉरेन जो चैनल्स हैं, टेक टेक के ऊपर जो चैनल्स हैं उनको इन्होंने सब्सक्राइब किया हुआ है और वहीं से ये उनको राइट करते हैं, है ना। वहाँ से जैसे देखो how to update email account password on iPhone, तो यही इन्होंने उठा के यहाँ पे एज it is डाल दिया। जो वेबसाइट में बताया गया, इस वीडियो में बताया गया, वो इन्होंने यहाँ पे चिपका दिया। अब चाहे ये इस यूट्यूब वीडियो की ट्रांसक्रिप्ट निकाल के उस ट्रांसक्रिप्ट से इस आर्टिकल को बनाते हैं या जो भी है, बट यहाँ से मुझे क्या समझ आया कि ये जो इस पूरी वेबसाइट पे जो आर्टिकल्स लिखते हैं, कोई भी आर्टिकल हो, है ना, कोई भी आर्टिकल हो, चाहे किसी रिव्यू का हो या फिर किसी हाउ टू वाला कोई आर्टिकल हो, जैसे आप ये रिव्यू का उठा लो यहाँ पे इनफिक्स वाला, इसमें भी कोई आपको वीडियो मिलेगी शायद। ये इंडिया का है तो इस पर कोई नहीं है। और चेक कर लेते हैं, देखो ये वाला चेक करके देखूँ अगर मैं गीगाबाइट, तो यहाँ पर, यहाँ पर भी कोई वीडियो नहीं है। असूस का चेक करूँ, कोई ना कोई मिलनी चाहिए। देखो अगर ये एक वीडियो डाली है तो और भी वीडियो पक्का होंगी इस वेबसाइट पे। रुको चेक कर लेते हैं असूस वाले में, देखो असूस वाले में भी वीडियो मिल गई, टेक चैप करके देखो चैनल का नाम भी आ रहा है यहाँ पे, YouTube channel का।
Hey guys, I'm Tom the Tech Chap, and I want to show you something very cool. This is
देखो तो मतलब वही चीज़ है। तो आपको समझना है कि कोई वेबसाइट उस पर जो कंटेंट क्रिएट कर रही है वो उसका खुद का है या वो कहीं से कॉपी कर रही है। अब ये कहते हैं कि इनकी वेबसाइट के डेटा, इनकी वेबसाइट के आर्टिकल्स लोगों ने एज इट इज़ कॉपी मार लिए, बट आपने भी तो कॉपी किया है ना। अब ये जो बंदा है इसने मेहनत से वीडियो बनाई, जो भी किया, आपने इनकी यूट्यूब ट्रांसक्रिप्ट निकाल के उसको समझ के उस पर अपना आर्टिकल लिख दिया। ठीक है, मुझे पता है कि ज़्यादातर आर्टिकल्स ऐसे ही लिखे जाते हैं, ऐसे ही किया जाता है काम, बट फिर भी यार खुद की ओरिजिनलिटी कुछ होनी चाहिए, मैं ऐसा मानता हूँ। देखो मैं ऐसा मानता हूँ, बाकी हर किसी का अपना अपना करने का तरीका है। मैं उसमें कोई किसी को ये नहीं कहता कि भाई तुम ख़राब हो या मैं अच्छा हूँ, ऐसा कुछ नहीं है। मेरा तरीका अलग है, आपका तरीका ऐसा है तो ऐसा है, वैसा होगा।
लेकिन यहाँ मैं समझा क्या रहा था, मैं समझा ये रहा था कि एक वेबसाइट पे मैं क्या-क्या चेक करता हूँ। अबाउट अस चेक कर लिया, कॉन्टैक्ट अस चेक कर लिया, उसकी जो अबाउट अस में इंटेंशन थी क्या वो इंटेंशन को फुलफिल कर रहा है कंटेंट में, वो चेक कर लिया। फिर वो आर्टिकल्स कैसे लिख रहा है, कहाँ से आइडिया ले रहा है, वो चेक कर लिया। वो सारी चीज़ चेक करने के बाद मैं ऑथर चेक करता हूँ। अब देखो इन्होंने ऑथर में स्टीफन नाम लिख रखा है, मैं गारंटी देता हूँ कि स्टीफन नाम का बंदा इनकी जो टीम में कोई भी नहीं होगा। तो ये क्यों यूज़ किया है सबको पता ही है कि इसलिए यूज़ करते हैं कि जैसे ये यूएसए एक्सप्रेस ब्लॉग है तो इस पे जो भी रीडर आए, अगर फॉरेन का कोई रीडर इस पे लैंड कर रहा है इनकी वेबसाइट पे, तो जब वो एक फॉरेन किसी राइटर का नाम देखेगा यहाँ पे तो उसको थोड़ा लगेगा कि हाँ चलो किसी फॉरेनर ने, किसी उसी के बिरादरी के किसी बंदे ने लिखा है। तो ये टैक्टिक्स होती हैं, बहुत पुरानी है, बट कोई ना, चलो ठीक है। बट ऐसा नहीं है कि भाई तुम बाहर वाले बंदे का नाम लिखोगे तो ही बंदा वो आर्टिकल पढ़ेगा, ऐसा हर बार नहीं होता, कुछ साइकोलॉजिकल रीजंस होते हैं। बट ज़्यादातर जो bloggers हैं, जो मैंने अभी बहुत सारी websires स्टडी की हैं, देखी हैं, उनमें मुझे यही चीज़ मिलती है कि जैसा ब्लॉग होता है, जहाँ की कंट्री को टारगेट कर रहे होते हैं, जो कर रहे होते हैं ना, तो वही नाम कोशिश करते हैं कि उसी कंट्री का कोई जो भी नाम चल चलता फिरता कोई नाम हो, कोई कॉमन नाम हो, वो यूज़ किया जाता है थोड़ा ट्रस्ट बढ़ाने के लिए रीडर के मन में, है ना। तो ठीक है, ये ठीक है। बट ये सारी चीज़ चेक करने के बाद आर्टिकल चेक कर लिया, फीचर इमेजेस चेक करता हूँ मैं कि जो फीचर इमेजेस हैं क्या उनमें कोई सिमेट्री है, क्या वो कुछ एक पैटर्न है उसमें या नहीं है। अब देखो इनकी जो वो क्या कहते हैं फीचर इमेजेस हैं वो कैनवा में बनाई गई हैं, बहुत ही वो लग रही हैं बोरिंग तरीके की, है ना, कि बस एरो लगा दिए, कर दिया, वो कर दिया। मैं आपको एक, एक, एक ब्लॉग दिखाता हूँ, मुझे अभी याद आया, एक यूट्यूब सतीश के वीडियोस में एक बंदा आया था, उस उन्होंने बताया था टेक यॉर्कर डॉट कॉम उनकी वेबसाइट है, मुझे बड़ी अच्छी लगी ये वेबसाइट। देखो इस वेबसाइट के जब आप फीचर इमेज चेक करोगे ना, तो देखो ये देखो ये देखो ये देखो, सारे पीछे पैटर्न्स देखो, आपको जो फीचर इमेजेस देखकर ही ऐसा लगेगा कि एक अच्छी ब्रांडेबल वेबसाइट, एक अच्छी वेबसाइट है, है ना। फीचर इमेजेस में सिमेट्री है, एक पैटर्न है, कलर थीम क्या यूज़ करना है, कलर कैसे यूज़ करना है, सारा एक पूरा एक बनाया गया है इनका सिस्टम कि हमने इस तरीके से ही सारी चीज़ें डिज़ाइन करनी है। एक यूनिकनेस है इनकी, हर एक पोस्ट को देखकर लगता है कि कोई भी मतलब देखेगा तो अगर जो एक रेगुलर रीडर होगा वो फीचर इमेज देखकर ही समझ सकता है कि हाँ भाई यार ये टेक यॉर्कर डॉट कॉम की पोस्ट हो सकती है। जिस तरीके से आप ये मान लो कि जैसे यूट्यूब चैनल हो गया कोई, है ना, यूट्यूब चैनल पे आप एक थंबनेल किसी तरीके के बनाते हो, जैसे सतीश के वीडियो के ही मान लो, सतीश के वीडियो में येलो कलर ज़्यादा होता है उनके थंबनेल में, तो कोई भी चेक देख कर ये थोड़ा उसको अपने आप आ जाता है माइंड में कि यार ये सतीश के वीडियो का थंबनेल हो सकता है। वैसे ही सेम चीज़ जब वेबसाइट पे हम अपने आर्टिकल्स लिखते हैं तो कोशिश करो कि फीचर इमेजेस में भी एक सिमेट्री हो, एक पैटर्न हो, एक कलर हो, एक यूनिकनेस हो, कि लगे कि हाँ सारे जितने भी आपके फीचर इमेजेस हैं वो एक ही इंसान ने बनाए हैं, या फिर आपके पास एक सेट ऑफ रूल्स हैं उसको बनाने के और उसी रूल्स में आप बनवा रहे हो अपने फीचर इमेज, ताकि हर कोई हर हर फीचर इमेज अलग अलग ना लगे, भद्दी भद्दी ना लगे, ठीक है। वो चीज़ें मैं चेक करता हूँ। एक ये क्योंकि मैं डिज़ाइनर हूँ तो मुझे थोड़ा वो एक दिमाग में रहता है कि यार ये चीज़ चेक करनी चाहिए, है ना। ये सारा पर्सपेक्टिव मेरा है, आप लोगों का अलग हो सकता है। बट मैं आपको क्या बता रहा था कि मैं ये सारी चीज़ें कॉमन कॉमन चीज़ें चेक करने के बाद फिर मैं सीधा जंप करता हूँ उसकी एडसेंस आईडी पे, ठीक है, एडसेंस आईडी पे। और उसको सबसे बढ़िया निकालने का तरीका तो सिर्फ यही है कि भाई सब में ही होती है, ads dot T X T लगा दो वेबसाइट के पीछे, आपकी पब्लिशर आईडी आ जाएगी, जैसे इनकी आ गई। अब, अब वो एक, एक चीज़ देखो कि ज़्यादातर लोग यूट्यूब पर अपनी वेबसाइट का यूआरएल छुपाते हैं कि पब्लिशर आईडी ना दिख जाए, पब्लिशर आईडी ना दिख जाए। अच्छी बात है, नहीं बताना चाहिए, क्योंकि एक तो बंदा research कर रहा है कोई, है ना, जैसे हम अपने कंप्यूटर का research करते हैं और ये चेक करते हैं कि आ, हमारा कंप्यूटर कौन है जो फर्स्ट पे रैंक कर रहा है, सेकंड पे रैंक कर रहा है, वहाँ से उसकी चीज़ों को हम खुद ढूंढ कर निकालें। एक हमें यूट्यूब पर ऐसी दिख जाए किसी की भी और हम सीधा उसको टारगेट कर लें, तो ये चीज़ों की वजह से लोग छुपाने लगे और ये छुपाने की वजह से कई ऐसे लोगों को प्रिविलेज मिल गया कि जिनका कुछ इतना काम भी नहीं कर रही वेबसाइट, कोई है भी नहीं, कुछ भी नहीं है, तो फिर भी वो ये चीज़ का डंका बजा के बोलते हैं कि मैं नहीं दिखाऊंगा अपनी वेबसाइट वरना मेरे उस पर कोई अटैक कर देगा, ठीक है। तो वो चीज़ें भी हैं। बट देखो, अब मैं एडसेंस आईडी निकालने के बाद मैं गूगल पे सर्च करता हूँ कि रिवर्स एडसेंस लुकअप, ठीक है, और वो सबको पता ही होगा ये चीज़। तो यहाँ पे आप जाओ और यहाँ पे पेस्ट कर दो, पेस्ट करने के बाद एंटर करो और आपको यहाँ पे जितनी भी वेबसाइट होंगी उस पब्लिशर आईडी पे, जो पब्लिशर आईडी यूज़ हो रही है उस पर, वो सारी यहाँ आपको आ जाएंगी। आ क्यों नहीं रही, रिफ्रेश कर लेते हैं इसको, देखो ये आ गई। अब एक tri city help post dot com है, ईट फ्रेशेज डॉट कॉम है, U S latest dot com है, U S C express blog dot com है। देखो ज़रूरी नहीं है कि इस जो पब्लिशर आईडी पे है इतनी ही वेबसाइट हो, ठीक है, इस वाली पे तो है, बट क्योंकि जो ये वेबसाइट है जो ये बताती है इनकी पेड प्लान्स होते हैं, उसमें पूरी डिटेल जानकारी आ जाती है। बट मैं आपको फ्री में ही बता रहा हूँ कि आप फ्री में ही उतनी इन्फॉर्मेशन तो इजीली निकाल सकते हैं कि आप किसी वेबसाइट से इंस्पायर होके उसके तरीके जैसी कुछ काम कर सको। अगर आपको लगता है कि आप वो कर पाओगे और उसमें आपको सफलता मिल जाएगी, पचास साठ सत्तर परसेंट भी अगर आप श्योर हो तो आप वो चीज़ें research करने के लिए यूज़ कर सकते हो, है ना।
तो देखो अब अब ये जो इनकी websires आई हैं, फिर मैं क्या करता हूँ, मैंने आपको भी बताया कि मैंने सारा कुछ चेक कर लिया, उसके बाद मैं ads dot T X T पे जाता हूँ और उसके बाद मैं उनकी वेबसाइट चेक करता हूँ कि बाकी websites क्या हैं, और फिर मैं एक डिज़ाइन चेक करने की कोशिश करता हूँ कि जो डिज़ाइन है वो क्या सिमिलर है। अब जैसे यूएस एक्सप्रेस का ये डिज़ाइन है तो मैं ये U S latest dot com खोल लेता हूँ, है ना, इस पर चेक कर लेता हूँ कि ये किस तरीके की बनाई गई है। देखो देखो यहाँ पे ये वेबसाइट का डिज़ाइन थोड़ा अलग है, है ना, बिल्कुल ही लगभग अलग है। यहाँ पे ये जो ये डिज़ाइन है, अब यहाँ पे मैं क्या अंदाज़ा लगाऊंगा, देखो अपने अपना सबका पर्सपेक्टिव है, बट मेरा क्या पर्सपेक्टिव है वो मैं आपको बता रहा हूँ कि मैं कैसे research करता हूँ। मैं क्या सोचूंगा कि जब इन्होंने U S A express blogs dot com बताया कि मैं अपने यूज़र्स को दिखा रहा हूँ कि मैं किस तरीके से डिज़ाइन करता हूँ, तो इन्होंने यहाँ पे अपने ऐसे डिज़ाइन को रिवील नहीं किया, ठीक है। इन्होंने यहाँ पे अपने ऐसे डिज़ाइन को रिवील नहीं किया कि मैं ऐसा कुछ बनाता हूँ। इन्होंने फ्री में सारी चीज़ें बताने की कोशिश की और इस पर कितना ट्रैफिक आ रहा है कितना नहीं आ रहा है वो मैं चेक करने के लिए फटाफट से सैमरश खोल लेता हूँ एक बार। देखो अब सैमरश का सब्सक्रिप्शन आपको इजीली मिल जाएगा, सौ से तीन सौ रुपये में आसानी से मिल जाता है, तो आप इजीली ले सकते हो और चेक करने के लिए यूज़ कर सकते हो, research करने के लिए यूज़ कर सकते हो। यहाँ पर मैं आपको ना एक चीज़, एक वो एडवाइस देना चाहूँगा, अगर आप बिगनर हो और आप सैमरश ख़रीद लिया आपने या ख़रीदना चाह रहे हो तो आप एक मंथ के लिए सैमरश ले लो, ठीक है, सौ से तीन सौ रुपये के बीच में मिल जाएगा, सैमरश ले लो और उसके बाद उस एक महीने ना कुछ काम मत करो इधर उधर कि मुझे वेबसाइट क्रिएट करनी है, मुझे आर्टिकल लिखना है, कुछ करना है। आप सिर्फ research का वर्क करो, एक महीने सिर्फ research करो, सैमरश को अच्छे से यूज़ करो। कई बार क्या होता है कि मेरे पास बहुत लोगों के मैसेज आते हैं और मैंने भी बहुत फेस किया है ये स्टार्टिंग के टाइम में कि जैसे मैं, मैंने सब्सक्रिप्शन ले लिया सैमरश का, ठीक है, आज मैंने सब्सक्रिप्शन ले लिया और आज मैंने एक नया कीवर्ड सर्च किया, देखा, वेबसाइट कोई देखी और एक लॉन्ग टेल कीवर्ड निकाल लिया कि इस पर मुझे काम करना है, उस पर मैंने काम किया, फिर अगले दिन मैंने फिर से कुछ ढूंढा, फिर काम किया। इस तरह करते हम सैमरश जो हम खरीदते हैं ना उसका पूरा यूटिलाइज़ नहीं कर पाते, उसको उसको फुल यूटिलाइज़ नहीं कर पाते और बीच में एक दो दिन ऐसे भी निकल जाते हैं जब आर्टिकल लिखने के चक्कर में या कुछ और चीज़ों के चक्कर में हम सैमरश यूज़ ही नहीं कर पाते। फिर माइंड में क्या आता है कि यार मेरा एक दिन मिस हो गया, अब मेरा सब्सक्रिप्शन में अब दस दिन का रह गया, अब नौ दिन का रह गया, अब आठ दिन का रह गया, और माइंड में आता है कि यार ये तो ख़त्म हो जाएगा और मैंने तो इसको इतना अच्छा यूज़ भी नहीं कर पाया। तो अब मैं क्या करता हूँ कई बार, और जो भी हैं उनको भी ये सजेस्ट करता हूँ कि आप सैमरश लो, उसको अच्छे से यूज़ करो, कीवर्ड्स निकाल के रख लो, websites निकाल के रख लो, research करके रख लो, है ना, ग्रुपिंग करके रख लो, सारा डेटा तैयार कर लो अपने एक महीने का, और आने वाले छः महीने आपने क्या काम करना है, दो महीने क्या काम करना है, वो सारा कुछ बना के रख लो। और उसके बाद फिर आप पूरे महीने सैमरश को यूज़ करो, सॉरी बना के रख लो और उसके बाद आप काम करो। इससे क्या होगा कि आपका पूरा एक महीना यूटिलाइज हो जाएगा। आपने जो सैमरश खरीदा था वो पूरा एक महीना यूटिलाइज कर लोगे, उसको अच्छे से उसको यूज़ में ले लोगे। चलो ठीक है, तो इस पर जैसे U S express blogs dot com का ट्रैफिक मैंने चेक करा, तो इस पर हम देख लेते हैं, और जो इनका ये नया वाला है इस पर भी हम चेक कर लेंगे। अब यहाँ पे आप फ़र्क देख रहे हो, मैं यही चीज़ें नोट करता हूँ। देखो जो बंदा यूट्यूब पे बताता है वो एक्चुअल में किस तरीके में काम कर रहा है, वो यही सारी चीज़ें नोट करता हूँ मैं, और ज़्यादा कुछ मैं इतना कुछ नहीं देखता। अब देखो इस वेबसाइट पे तो ट्रैफिक ही नहीं आ रहा, कोई ट्रैफिक नहीं है, कोई ट्रैफिक नहीं है। यहाँ पे 97 का ऑर्गेनिक ट्रैफिक दिखा रहा है, अभी तो ज़ीरो है, कुछ नहीं है, ठीक है। इस वाली पे चेक कर लेते हैं, इनकी U S latest dot com वाली पे चेक कर लेते हैं, इस पे क्या है। अब इस पे तो ट्रैफिक ही नहीं है, बट क्या इस वेबसाइट पे काम हो रहा है नहीं हो रहा है वो भी मैं चेक कर लेता हूँ, ठीक है। ये चीज़, ये चीज़ें देखो होती हैं। अब आप चेक कर लो कि देखो 25 जनवरी दो हज़ार चौबीस है, ये अभी इस पर हाल फिलहाल कोई पोस्ट डली है 25 जनवरी 24 को। That means कि इस वेबसाइट पे काम चल रहा है, है रोका नहीं गया है, बट ट्रैफिक तो कुछ नहीं आ रहा, पता नहीं कमाई कहाँ से हो रही है। चलो ठीक है, कोई और भी वेबसाइट होंगी, ज़रूरी थोड़ा ना कि यहीं से हो रही है। हमारा जो मेन मोटिव था वो तो ये चेक करने का था कि मैं रिसर्च कैसे करता हूँ। तो देखो ये चेक कर लिया, यूएसए वाला चेक कर ली वेबसाइट। अब हम इनकी चेक कर लेते हैं, ये ईट फ्रेश डॉट कॉम वाली, ठीक है, ये चेक कर लो, ये, ये भी खोल लो, ट्राई सिटी वाली भी खोल लो, साथ में ये भी खोल ली। अब देखो इसका डिज़ाइन कैसा है, देखो ऐसी websites डिज़ाइन करने तो नहीं दिखाया ना। अब इनके भी लगभग जो सोशल प्रोफाइल हैं वो भी सारी बनी हुई हैं, ठीक है। कोरा पे भी बनी हुई है, यूट्यूब पे भी बनी हुई है। यूट्यूब का चैनल खोल के देखें, ये भी खोल के देख लेते हैं, चलो ठीक है। ये एक वेबसाइट हो गई इनकी, और फिर ये ट्राई सिटी वाली वेबसाइट हो गई इनकी। अब ये ट्राई सिटी वाली पे 2023 की लास्ट पोस्ट आ रही है, इन पे भी काम नहीं किया इन्होंने। अब पता नहीं, अब होगा नया कुछ कर लिया होगा इन्होंने। अब हम इस पे वो चेक कर लेता हूँ मैं कि क्या कोई और भी पब्लिशर आईडी है इस पे। तो इकतीस बीस एक ही है, ठीक है, इस पे एक है, इस पे भी चेक कर लेते हैं। एड्स ये रहा, ठीक है, इस पर भी एक ही पब्लिशर आईडी है, एक क्लाइंट और होस्ट की, ठीक है। ओके, तो अगली का भी चेक कर लो। ये यूट्यूब पे चैनल है, एक सौ पच्चीस सब्सक्राइबर है इनके। इसको बंद करो, इस पे देख लेते हैं, इस पे है कुछ, इस पे देख लिया था क्या गूगल, और इस पर भी एक ही है। तो ऐसे तो मुझे कोई इन्फॉर्मेशन नहीं मिली अब इनकी वेबसाइट पे। अब मैं अब मैं पेज सोर्स सोर्स कोड देखता हूँ फिर उसके बाद, ठीक है। सोर्स कोड में मैं क्या चेक कर लेता हूँ। कई बार देखो क्या होता है ना, देखो मैं ये बता रहा हूँ आपको, तो अब ये बताएं वही चीज़ है कि ये जब चीज़ बता दो तो फिर काफ़ी सतर्क और सावधान हो जाते हैं बाकी के लोग। बट कोई ना, देखो आ, ऐसी ऐसे कोई ना कोई सुराग तो हर कोई छोड़ ही देता है, देखो है ना। तो वही चीज़ है। अब यहाँ पे मैं चेक कर लूँगा, यहाँ पे मैं सर्च करूँगा सी ए पब लिख के सर्च करूँगा, ठीक है। अब यहाँ पे मुझे।
क्लाइंट की आईडी ही मिल रही है, ये होस्ट की हो गई, ये क्लाइंट की होगी, यहाँ पे सिंगल एक ही है इस वाली वेबसाइट पे तो। और यूट्यूब चैनल का बंद करो, ये बंद कर देता हूँ, इसमें चेक कर लो, यहाँ पर भी एक है। ट्राई सिटी चेक हो गई और यूएस से लेटेस्ट चेक हो गई। अब इसके बाद कौन सी चेक करनी है, ईट फ्रेश, ये चेक कर लेते हैं। ठीक है, पेज सोर्स, यहाँ पर भी एक ही एडसेंस की आईडी है। चलो ठीक है, अब देखो, अब मुझे, अब आपको लगेगा कि डेडलॉक आ गया ये तो हमें और तो इन्फॉर्मेशन यहाँ से पता ही नहीं लगेगी, बट अब देखो जो अबाउट अस सेक्शन हो गया, कॉन्टैक्ट अस हो गया ना, वो हमें इन्फॉर्मेशन देगा निकाल के। मैं ट्राई करता हूँ अपना उस मेथड को। देखो अबाउट अस में यहाँ पे मुझे दायरा टेक्नोलॉजीज मिली थी ना, मैं इस पर क्लिक करता हूँ। ये आपको पता भी होगा, अभी हाल फिलहाल की वीडियो में सतबीर जी ने बताया था कि दायरा टेक उन्होंने स्टार्ट किया था, स्टार्ट किया था, तो इस पर भी मैं चेक कर लेता हूँ कि क्या पता इस पर कोई एडसेंस आईडी मिल जाए मुझे, जहाँ से मुझे पता चल जाए कि इनकी क्या और भी websires हैं या नहीं है। मैंने वही ads dot T X T लगाया उसके पीछे और देखते हैं ओपन होता है या नहीं होता है। देखो यहाँ पर मुझे एक नई पब्लिशर आईडी मिल गई है आ, इनकी। अब इसको भी हम चेक कर लेंगे। देखो इस वाली पब्लिशर आईडी में इनकी चार websires थी, उन पे हमने जाके डिज़ाइन चेक कर लिया किस तरीके से काम करते हैं क्या नहीं करते हैं। अब क्योंकि ये web stories पे ज़्यादा काम करते हैं तो अभी मैं web stories का डिज़ाइन और वेब स्टोरी पे कैसे काम करते हैं, किस तरीके की वेब स्टोरी बनाते हैं, वो भी सारी चेक करेंगे। फ़िलहाल के लिए इसको मैं डुप्लीकेट टैब में ओपन कर लेता हूँ यहाँ पे, और यहाँ पे इनकी दूसरी पब्लिशर आईडी डालता हूँ और इस पर देखते हैं कौन सी websires हैं। अब देखो इस पर भी कुछ websires हैं इनकी, दायराटेक डॉट कॉम तो है ही, ब्लॉग्स वेबसाइट डॉट कॉम है एक, देखो और वेबसाइट एक हमें मिल गई, नो इट टुडे आ गई, ठीक है, डोरसो डॉर्सन्स ऑटो डॉट कॉम आ गई, wits and land wits and band dot com आ गई। देखो अब इनको भी खोल खोल के देख लो। तो देखो ऐसे ही काम होता है। मैं जो research करता हूँ ना वो ऐसे ही करता हूँ कि लिंक्स ढूंढता हूँ, कनेक्शंस ढूंढता हूँ, डॉट्स को कनेक्ट करने की कोशिश करता हूँ। अभी जब मैं इनकी मेन जो U S express blog dot com है वहाँ पे मैंने चेक किया सारा कुछ है ना, अबाउट अस कॉन्टैक्ट चेक किया, वहाँ से मुझे इनकी एडसेंस आईडी मिली, उसको मैंने पब्लिशर में वहाँ पे जाके रिवर्स में वहाँ पे चेक किया। वहाँ पे चेक करने के बाद मुझे इनकी चार websires मिली, तीन और मिली, उन तीनों को मैंने चेक किया। डिज़ाइन उसमें जो था वैसा नहीं बताया गया था वीडियो में तो, बट कोई ना, ठीक है, वो चीज़ें देखी। फिर हर एक वेबसाइट में मैंने और चेक किया क्या क्या कि क्या मुझे और कोई वेबसाइट मिलेगी उनके वहाँ से, बट वहाँ पे मुझे कोई और वेबसाइट नहीं मिली। बट क्योंकि मुझे एक लिंक मिल गया कि दायरा टेक नीचे लिखा हुआ था कि उसने बनाई है। अब क्योंकि देखो मुझे पता है दायरा टेक इन्हीं की है, तो मुझे ज़्यादा कोई और मेहनत करने की ज़रूरत नहीं पड़ी ये इस्टेब्लिश करने के लिए कि दायरा टेक इन्हीं की है या किसी और की है। अगर इन्होंने कहीं और से वेबसाइट क्रिएट करवाई होती तो मेरे लिए मुश्किल हो जाता कि आगे पता करना कि इनकी और websires हैं या नहीं है। बट क्योंकि ये पता है कि दायरा टेक इन्हीं की है, क्योंकि इन्होंने हाल ही में वीडियो भी बनाई थी, तो मुझे ईजिली ये कनेक्शन इस्टेब्लिश करने में कोई प्रॉब्लम नहीं हुई। अगर नहीं बताते तो मैं दायरा टेक के आगे और सर्च करता, उसकी कंपनी प्रोफाइल निकालता, उसकी इन्फॉर्मेशन चेक करता, है ना, उसके डायरेक्टर कौन है कौन नहीं है, उसका सिन नंबर क्या है, डी नंबर क्या है, वो सारी चीज़ चेक करता, वहाँ से कोई कनेक्शन इस्टेब्लिश करने की कोशिश करता। तो इस तरीके से पूरी मैं research करता हूँ। अब देखो ये ब्लॉग वेबसाइट इनकी एक ये खोल ली मैंने, इसमें भी मैं आगे फर्दर और ऐसे चेक कर करके क्या पता मुझे कोई और एडसेंस आईडी मिल जाए, तो मैं ऐसे इनकी सारी websires इनकी निकल सकती हैं। लेकिन मेरा पर्पज़ ये नहीं है कि इस वीडियो का पर्पज़ ये बिल्कुल नहीं है कि कोई एक्सपोज वीडियो है या फिर कुछ ऐसी वैसी वीडियो है कोई defame करने की है, नहीं। हम चेक कर रहे हैं कि काम किस तरीके से करते हैं। देखो एक आ, मन में कॉन्क्लू एक वो मन में होता है ना कि यार सामने वाला बंदा दस हज़ार डॉलर बना रहा है, बीस हज़ार डॉलर बना रहा है, तो वो कैसे कर रहा होगा, है ना, क्या डिज़ाइन यूज़ कर रहा होगा, कैसे लोगोज़ बना रहा होगा, कैसा कंटेंट लिख रहा होगा, कैसी फीचर इमेज बना रहा होगा, क्या ऐसा लिख रहा है वो जो उसको वो रिजल्ट मिल रहा है बट हमें नहीं मिल रहा है ना। तो वो एक जो दिमाग में जाता है ना, उन चीज़ों को देखने के लिए ये चीज़ें यूज़ की जाती हैं, जो मैं आपको करके दिखा रहा हूँ, जो मैं आपको बता रहा हूँ। तो अब आप देखो कि जैसे ब्लॉग वेबसाइट है, इस पर सोलह जनवरी दो हज़ार चौबीस की लास्ट पोस्ट दिखा रहा है, that means कि इस पर भी काम हो ही रहा है, है ना। तो इस वेबसाइट का हम ट्रैफिक चेक कर लेते हैं कि इस वेबसाइट पे क्या ट्रैफिक आ रहा है नहीं आ रहा है, वो भी चेक कर लेते हैं। और फिर बस मैं लास्ट में आपको वो दिखाऊंगा वेब स्टोरी। वेब स्टोरी पे ज़्यादा इनका फोकस रहता है ना, वेब स्टोरी दिखाऊंगा कि वो किस तरीके से बनाते हैं ये। देखो इस पे भी कोई खास ट्रैफिक नहीं है, कुछ भी नहीं है, कोई ट्रैफिक नहीं है। चलो ये सारी चीज़ें तो आप चेक कर सकते हो। मेरा जो मकसद है वो आपको ये दिखाने का है कि ये web stories कैसे क्रिएट करते हैं, है ना। वेब स्टोरी का हम इसी वेबसाइट पे देख लें पहले, या चलो इसी पे देखते हैं। साइट मैप देख लो, बस साइट मैप लगा दो, site map dot X M L, ठीक है। और ये वेब स्टोरी अब देखो एक ये खोल लिया, एक और खोल लेते हैं इनकी, ईट फ्रेश वाले भी खोल लेते हैं। मैं मेरा क्या मोटिव है, मकसद क्या है कि web stories ये डिज़ाइन किस तरीके से करते हैं, उनमें क्या लिखते हैं, ठीक है, वो देखने का मेरा मकसद है। इसको मैं डिलीट क्रॉस कर देता हूँ, इसकी मुझे ज़रूरत नहीं है, अब इनको भी कर ही देते हैं। चलो एक और थी ना इस इनकी U S A latest dot com थी, चलो इसमें से कोई निकाल लो, न्यू नो इट टुडे निकाल लेते हैं, इस वेबसाइट का चेक कर लेते हैं। इसमें ये हिंदी में है इनकी, ठीक है। इसमें साइट मैप dot X M L. देखो अभी तक मैंने जो आपको तरीके बताए हैं ना, जिस जो जो मैं कर रहा हूँ वो ऐसा कुछ नहीं है उनमें लिमिटेशन कि कोई और उसको यूज़ ना कर पाए, है ना। जो जो मेथड्स यूज़ कर रहा हूँ, साइट मैप इंडेक्स लगाना, रिवर्स एडसेंस सर्च करना और सेमरश यूज़ करके ट्रैफिक देखना। आप फ्री ए एच आर एफ में भी जाके ट्रैफिक चेक कर सकते हो। तो ये, ये जो प्रोसीजर बता रहा हूँ, जो प्रोसेस बता रहा हूँ मैं रिसर्च करने का थोड़ा बहुत, ठीक है, वो कोई भी फॉलो कर सकता है। उसमें कुछ ऐसा नहीं है किसी का बहाना कि यार हम कैसे पता करें, हम कैसे किसी को रिसर्च करें किसी चीज़ के बारे में। तो अब देखो ये मैंने इनकी चार वेबसाइट खोल ली, know it today dot com खोल ली है, ब्लॉग्स वेबसाइट खोल ली है, ईट फ्रेश डॉट कॉम खोल ली है, और ये कि ये यू एस ए वाले में तो हम गए नहीं, ठीक है। और इनकी यू एस एक्सप्रेस भी देख लेते हैं, क्योंकि मेन तो इन्होंने ये वाली, इस वाली वेबसाइट पे स्टोरीज़ बना के दिखाई है ना हमें, तो हम चेक कर लेते हैं कि यहाँ पे कैसे डिज़ाइन कर रहे हैं, क्या बना रहे हैं, और जो इनकी पुरानी थी उस पर कैसे काम कर रहे थे। तो सबसे पहले यही खोल लेते हैं इनकी। देखो अब देखो ये कोई इतनी ज़्यादा प्रोफेशनल स्टोरी तो नहीं दिख रही, मैं सही बताऊं तो। ये पीछे पिंक रंग, पिंक कलर यूज़ किया हुआ है, स्क्रीनशॉट कैसे कुछ भी लिया हुआ है, और एनिमेशन कितना गंदा लग रहा है मुझे तो ये, बट ठीक है, अपना अपना तरीका है, जिसको जो रास आ जाए। ऐसा कुछ नहीं होता कि भाई आ, कोई एक फिक्स स्टैंडर्ड होता है किसी चीज़ का, खासकर blogging में, जिसके लिए जो मेथड काम कर जाए उसके लिए वही मेथड बेस्ट होता है। तो इनके लिए मेथड काम कर रहा होगा, है ना। अब यहाँ पे इन्होंने लास्ट में अपने ब्लॉग का लिंक भी दे रखा है, कहाँ गया ये लिंक दे रखा है, एक और वेब स्टोरी का दे रखा है, ठीक है। अब ये इनका बनाने का स्टाइल है वेब स्टोरी, देख रहे हो आप कितना वो है, क्या कहते हैं उसको, बेसिक, कितना बेसिक, कोई हाई फाई स्टोरी नहीं है इसमें, कोई ब्रांड का लोगो, नेम, डेट या कुछ और ऐसा कुछ कुछ नहीं है, ठीक है। ये तो कोई भी क्रिएट कर सकता है यार, कोई भी, तुम भी कर सकते हो आराम से। बस वही है कि सात आठ आठ स्लाइड से ऊपर रखो, सेवन स्लाइड से ऊपर रखो और बना दो, है ना। अब ये देखो टॉप वालों पे ज़्यादा काम कर रहे हैं, देखो इस पे देखें हम नो इट टुडे पे देखो top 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 ten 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 valuable ten most top ten ten best, इस तरीके की web stories पे ये काम कर रहे हैं, ठीक है। ये इनकी वो हैं, इनको एक ओपन करके देख लेते हैं। आ, वही पिंक कलर से ज़्यादा प्यार है क्या यार इनकी टीम को। अब देखो कोई ख़ास इन्फॉर्मेशन नहीं है यार, कोई ख़ास इन्फॉर्मेशन नहीं है, बहुत बेसिक तरीके से बनाई हुई स्टोरीज़ है, कोई भी बना सकता है। बस वही है कि रिसर्च करने वाली बात है कि तुम रिसर्च करो, टॉपिक्स निकालो, और ये सारे जो टॉपिक्स हैं ना जो ये कवर कर रहे हैं देखो अपनी web stories में, ये सारे इंटरेस्ट बेस्ड हैं।
और जो वेब स्टोरी है, जो डिस्कवर है, वो इंटरेस्ट बेस्ड ही काम करता है, तो इसमें ट्रेंडिंग वाले का कोई ख़ास रोल नहीं है। अभी ten best antique stores in ये टेन मिशलिन स्टार वर्दी, ये सारी चीज़ें इंटरेस्ट बेस्ड हैं, ये कोई ट्रेंड में रहने वाली चीज़ें नहीं है। हाँ, कुछ ऐसी हो सकती हैं कि मान लो कोई ट्रेंड में न्यूज़ चल रही है तो उसको आगे फर्दर एक्सप्लोर कर करके कोई माइनर ऐसा टॉपिक निकाल लिया जिस पे हम कुछ बना सकते हैं, तो वो चीज़ देखो हो सकती है। बट अब चलो छोड़ो, ये चीज़ देख ली हमने, नो इट टुडे का देख लिया, ब्लॉग वेबसाइट का चेक कर लो, इसमें भी टॉप टेन टॉप टेन ही ले रखा है इन्होंने, यहाँ पे इन्होंने ब्लू कलर ले लिया। एक ही एनिमेशन देख रहे हो, इतनी ज़्यादा वेब स्टोरी क्रिएट कैसे कर पाते हो, कैसे कर पाते हैं ये, कुछ करा तो है नहीं, सिंपल लगा दिया बस, एनिमेशन लगा दिया और पीछे कोई फ़ोटो उठा के लगा दी उस, उससे रिलेटेड, कोई ज़्यादा research वाला चीज़ नहीं है, आप इजीली कर सकते हो, कोई भी इजीली कर सकता है ये, ठीक है। तो जो एक मेरे अंदर क्यूरियोसिटी हो रही थी कि वेब स्टोरी से ये इतना अर्न कर रहे हैं तो कैसी वेब स्टोरी बना रहे होंगे, है ना, क्या ही कर रहे होंगे, तो वो एक क्यूरियोसिटी मेरी ख़त्म हो गई है अब कि ये कैसी बना रहे हैं। मुझे इतना अंदाज़ा मिल गया है कि ये जो इंटरेस्ट बेस्ड टॉपिक हैं, टॉप टेन पंद्रह ये सब, वो ऐसी ऐसे टॉपिक्स उठाते हैं और बनाने का इनका जो तरीका है वो बहुत ही बहुत ही नॉर्मल है, बहुत ही बेसिक तरीका है, बहुत बेसिक तरीका है। इस वीडियो में इतना ही, और ज़्यादा तो हम क्या देखें, बाकी इसके अलावा मैं और क्या करता हूँ वो भी एक बार बता देता हूँ आपको। जैसे इसी को चेक कर लेते हैं, चलो ये सारी चीज़ें चेक करने के बाद मैं एक जो इंटरनेट आर्काइव है, देखो इसमें मैं ज़रूर चेक करता हूँ हर वेबसाइट को कि उस वेबसाइट की हिस्ट्री क्या रही है, पुराने स्नैपशॉट्स कैसे रहे हैं, वो कैसी दिखती थी जब उस क्रिएटर ने। आज कोई वेबसाइट अगर बहुत सक्सेसफुल है तो वो शुरुआत में कैसी थी, उससे क्या अंदाज़ा, उससे क्या पता चलता है ना कि आ, सोच का पता लगता है क्रिएटर की, वो किस परेशानियों में रहा, कैसे कैसे वेबसाइट ने स्ट्रगल किया, वो चीज़ें भी मैं निकाल लेता हूँ। अब ये सारा जो एक्सपीरियंस है ये आपको ना लगातार काम करने से पता चलता है, लगातार काम करने से आता है आपके अंदर। आप आज ही इसी चीज़ में मान लो आप अभी तक किसी और फील्ड में काम कर रहे थे या कुछ कर रहे थे और सडनली आप मूव ऑन करते हो blogging की तरफ और सोचते हो कि भाई मैं इस तरह से कुछ research करने लग जाऊं या कुछ करने लग जाऊं, पता लगने लग जाए मुझे, तो वो चीज़ें पॉसिबल नहीं होती। पॉसिबल होता है आप कितना किस चीज़ में आपने टाइम दिया है। आप मैंने वो एक पुरानी अपनी लास्ट वीडियो में बताया था ना शायद कि भाई जब आपको पैसे जितना प्यार वेबसाइट से होने लग जाए ना तो आप उसकी आत्मा तक से बात कर सकते हो वेबसाइट की कि वो क्या थी, कैसी है, कैसी होने वाली है, है ना। तो वो सारी चीज़ें पता करने के लिए आपको बहुत सारी websires देखनी पड़ेंगी, काम करना पड़ेगा, बहुत सारा कुछ पढ़ना पड़ेगा, तब जाके आप इतने कैपेबल हो पाते हो कि आपको देखकर ही पता चल जाता है कि यार इस वेबसाइट का पोटेंशियल क्या है या ये कैसी रही होगी। और इंटरनेट आर्काइव में बैक में जाके उसकी पुरानी हिस्ट्री देख के, स्नैपशॉट देख के आपको पता चलता है कि आ, क्या साइकोलॉजी थी, क्या माइंडसेट था इसको जो बनाने वाला बंदा है उसका, और कैसे कैसे चैलेंजेस क्रॉस करके ये वेबसाइट आज यहाँ तक पहुँची है, है ना। तो वो सारी चीज़ें मैं यहाँ पे देखता हूँ, इन सारी चीज़ों को मैं यहाँ पे चेक करता हूँ। अब जैसे ये वेबसाइट है नो इट टुडे, इसी का हम यहाँ पे स्नैपशॉट देख लेते हैं, फर्स्ट स्नैपशॉट कैसा रहा इसका, ठीक है। और यहाँ ओपन हो रहा है ये, और देखो कितने सारे स्नैपशॉट्स हैं इसमें। मैं चाहूँ तो सारी हिस्ट्री ट्रैक करने बैठ जाऊँ, लेकिन क्या फ़ायदा, इसलिए मैं आपको आ, देखो आ, यहाँ पे तो कुछ नहीं है, देखो कैसा है। अभी इन्होंने यहाँ पे पोस्ट भी नहीं लिखी होंगी, है ना, इसलिए ऐसा है इसका, देख रहे हो। तो ऐसे मैं चेक करता हूँ। तो अब आपको समझ आया होगा इस वीडियो से। मैंने अभी इसमें काफ़ी सारी चीज़ें रह गई हैं, बट वही बात है कि वीडियो बहुत बड़ी हो जाएगी, कोई फ़ायदा नहीं है। आ, मैं मैंने जो परिवर्तन सीरीज़ चलाई है, है ना, उसमें मुझे अभी तक आज आज लास्ट डेट है, पंद्रह अप्रैल लास्ट डेट है, और कई लोग मुझे कह रहे थे कि मैं उसकी डेट एक्सटेंड कर दूं, बट सॉरी मैं डेट एक्सटेंड नहीं करूंगा। आज की डेट लास्ट है, क्योंकि अगर मैं डेट एक्सटेंड करूंगा तो ये उन लोगों के लिए नाइंसाफ़ी होगी जिन्होंने ये सोचकर अपने आर्टिकल सबमिट कर दिए कि हमारे पास रिसर्च करने का टाइम पंद्रह तारीख तक का ही है। अगर मैं डेट एक्सटेंड कर देता हूं तो वो उन लोगों के दिमाग में ये बात जा सकती है कि यार एक्सटेंड हो गया टाइम तो मैं और अच्छी रिसर्च कर सकता था। तो इसलिए मैं डेट एक्सटेंड नहीं कर रहा हूँ। अभी मेरे पास जो भी दो तीन जितने भी आए हैं उन्हीं में से मैं एक बंदे को सिलेक्ट करूँगा और उसके साथ मैं ये सारी चीज़ें डिटेल में शेयर करूँगा कि मैं किस तरीके से किसी वेबसाइट की पूरी हिस्ट्री निकालता हूँ और किस तरीके से उसको एनालाइज करके उसको समझता हूँ, है ना, क्रिएटर की फ़िलॉसफी को समझता हूँ और कैसे वो अपनी वेबसाइट को रेलेवेंट बना सकता है, जो ट्रेंड चल रहे हैं उसके, या फिर जो वो डोमेन नेम लिया है उसने उसके रेलेवेंट कैसे बना सकता है, उसकी उस डोमेन नेम की थीम के अकॉर्डिंग कैसे, मतलब जो डोमेन नेम लिया है उसके अकॉर्डिंग अब थीम कैसे सेलेक्ट कर सकता है, कैसे क्रिएट कर सकता है, वो सारी चीज़ें उसके साथ बात करेंगे, बताएंगे उसको। और अगर जो भी वो अपना बताएगा कि उसको क्या चाहिए, मतलब महीने में एडसेंस अप्रूवल लेने का उसका टारगेट है या कुछ और करने का टारगेट है, तो जो भी उसका होगा वो जैसे फुलफ़िल होगा फिर उसके रिजल्ट्स हम इस हमारे चैनल पे शेयर करेंगे, सबके साथ शेयर करेंगे, वो पूरी जर्नी शेयर करूंगा मैं, ताकि जो एक नया बंदा है ना वो ये समझ पाए कि एक्चुअल में काम होता कैसे है, करते कैसे हैं, क्या क्या इश्यूज़ आते हैं, नए लोगों के क्या इश्यूज़ आते हैं। क्योंकि ऐसी चीज़ें मैंने देखी यूट्यूब पे, ऐसी चीज़ें नहीं अवेलेबल है। आपको बता दिया जाता है, आपके सामने रिव्यू कर दी जाती है, वेबसाइट रिव्यू कर दिया जाता है, लेकिन उसके बाद कोई अता पता नहीं है कि किसकी जो रिव्यू जिसकी की थी उसने उस वेबसाइट में अपने सुधार किया नहीं किया, उसका कुछ काम हुआ नहीं हुआ। देखो अपनी अलग अलग सबकी फ़िलॉसफी है, मैंने बताया था यूएसपी, सबकी अपनी अपनी यूएसपी है, कौन किस तरीके से कंटेंट को क्रिएट कर रहा है।
मेरे जो चैनल का यूएसपी है वो यही है कि website को जानना, है ना, चैनल्स के बारे में जानना, जो bloggers हैं उनको समझना, उनकी website को समझना, और जो नए bloggers हैं उनको सही रास्ता बताना कि ये काम होता है एथिकल और ये होता है नॉन एथिकल, ठीक है, अनएथिकल ये होता है। तो आपको किस में जाना नहीं जाना वो आपकी सिरदर्दी है, बट मेरा जो कॉन्सेप्ट है इस चैनल का वो यही है कि मैं आपको बता पाऊँ कि ये चीज़ें हैं, इस तरीके से होती हैं और इस तरीके से लोगों को दिक्कत आती है और इस तरीके से वो उन्हें ठीक करते हैं। कोई भी पेड कोर्स लेने से पहले आपको एटलीस्ट पता होना चाहिए कि आप जिसका पेड कोर्स ले रहे हो एटलीस्ट उस सवाल क्या करने हैं। अब देखो क्या होता है कि आ, कई बार आ, जो नए आ, क्या कहते हैं बंदे हैं जो blogging की वीडियोस देख देख के यूट्यूब पे Instagram पे इन्फ्लुएंस हो जाते हैं कि मुझे blogging करनी है, वो फटाक से किसी का भी पेड कोर्स ले लेते हैं। नो डाउट, देखो मैं ये नहीं कहता कि किसी का पेड कोर्स ख़राब होगा, हो सकता है अच्छा हो, कोई अच्छी इन्फॉर्मेशन दे रहे हो, पता नहीं जो भी है। अ, अभी मैं किसी को क्रिटिसाइज़ नहीं कर रहा, जब टाइम आएगा तब देखेंगे। बट मेरा कहने का मतलब ये है कि आपने पेड कोर्स ले लिया बट आपको पता ही नहीं है क्वेश्चन क्या करने हैं, क्योंकि आपके पास बैक कोई बैक ऑफ द माइंड कोई नॉलेज ही नहीं है आपके पास कि क्या क्या चीज़ें होती हैं, क्या टर्म्स होती हैं, क्या टेक्निकल टर्म्स होती हैं, है ना, वो चीज़ें ही नहीं पता है आपको। तो पेड कोर्स में तो जो भी बंदा आपको जो बताएगा आप तो उसी को सच मान लोगे ना। अगर पेड कोर्स भी कल को किसी का भी लेते हो, चाहे किसी का भी लो, है ना, अपनी समझ से समझदारी से किसी का भी लो, जो आपको पसंद आता है जिसका लो, तो आपके पास सवाल होने चाहिए, आपके पास वो बैक नॉलेज होनी चाहिए जो आप उनसे, जिस नॉलेज से आप उनसे क्रॉस क्वेश्चन कर पाओ, है ना, जिससे आप उनसे पूछ पाओ कि ये चीज़ ऐसी है तो क्यों है, और ये चीज़ ऐसी बनेगी तो कैसे बनेगी, कोई ये कर रहा है तो कैसे कर रहा है, वो सारी चीज़ें आप उनसे पूछ पाओ। बस ये नहीं है कि आप अनपढ़ की तरह गए वहाँ पे, उन्होंने जो बताया और सुन के आ गए, तो उस, उसका तो देखो कोई फ़ायदा है ही नहीं ना फिर। तो इसलिए इन सारी वीडियोस, जो भी मेरे चैनल पे वीडियोस हैं उन सबको देखो, अगर आप नए हो उन सबको देखो, समझो, टर्म्स को समझो, और अगर कल को किसी का पेड कोर्स लेने की नौबत आपको पड़ रही है तो उनसे सवाल करो, उनसे कहो कि ये चीज़ मुझे बताओ कैसे हुई है, ये चीज़ बताओ कैसे किया जा रहा है, है ना। और ये जो वीडियो थी, आई होप इस वीडियो से आपको एक तरीका पता लगा होगा कि किस तरीके से मैं क्या करता हूँ। एक मोटा मोटा आपको समराइज़ कर देता हूँ कि पहले मैं वेबसाइट का थीम चेक करता हूँ, स्ट्रक्चर चेक करता हूँ। इसमें मैंने आपको वो सब नहीं दिखाया कि मैं प्लगइन कैसे चेक करता हूँ, वो मैंने अलग वीडियो बना रखी है, इसलिए मैंने प्लगइन और थीम कैसे चेक करते हैं वो सब नहीं दिखाया। वो सारी चीज़ चेक करने के बाद मैं एडसेंस आईडी ढूंढता हूँ, एडसेंस आईडी से फिर उनकी website ढूंढता हूँ कि उस एडसेंस आईडी पे और भी कोई websites हैं या नहीं है।
फिर उन सारी websires को जो उनकी करंट वेबसाइट है जो उन्होंने डिस्क्लोज़ की हुई है यूट्यूब पे, उससे मैच करने की कोशिश करता हूँ कि क्या उन्होंने वही बताया है जो अपनी और websires पे कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, वो सारी चीज़ चेक करता हूँ। कंटेंट पढ़ता हूँ, बंदे की साइकोलॉजी समझने की कोशिश करता हूँ, कंटेंट ए आई से लिखवाया है या प्लेगरिज्म है उसमें नहीं है, वो सारी चीज़ चेक करता हूँ। ट्रैफिक चेक करता हूँ, बैकलिंक चेक करता हूँ, ठीक है, हिस्ट्री चेक करता हूँ इंटरनेट आर्काइव पे कि उसकी क्या हिस्ट्री रही है क्या नहीं रही है। साइकोलॉजी वहाँ से समझने में और ज़्यादा मुझे हेल्प मिलती है। और जो भी मेरे कॉम्पिटिटर हैं उन सब का ऐसे ही और research करने के बाद किसी चीज़ को जब स्टार्ट करोगे आप, समझोगे, तो आपके अंदर एक अलग ही कॉन्फिडेंस होता है। तो ये सारा वो, ये सारे वो स्टेप्स थे। I hope आपको इस video से काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा। अगर आ, मिला है तो पहली बार मैं अपनी इस video के लिए लाइक टारगेट रख रहा हूँ। अगर 500 लाइक आते हैं इस video पे मैं, तो अगली जो video आएगी वो और भी हेल्पफुल होगी आपके लिए। और I hope हमारे इस चैनल के जल्दी से 4000 सब्सक्राइबर कंप्लीट हो जाएंगे। और जैसे ही 5000 सब्सक्राइबर्स कंप्लीट होते हैं तो मैं एक बहुत बड़ी अनाउंसमेंट करूंगा। हमारा जो परिवर्तन चल रहा है वो तो चल ही रहा है, उसके अलावा एक बहुत अच्छी और एक बड़ी अनाउंसमेंट करूंगा जिससे काफ़ी सारे लोगों को हेल्प होगी और काफ़ी सारी चीज़ें सीखने में और समझने में। तो फिर चलिए मिलते हैं अगली video में। इस video पे 500 likes का टारगेट है, पूरा कर देना और अपना ख्याल रखना।